नमस्कार दोस्तों, Sigma क्लास में आपका स्वागत है। आज हम देवनारायण जी की संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे। किस प्रकार हुआ था उनका जन्म। देवनारायण जी एक महान लोकदेवता हैं। इनका जन्म गोटा नगरी से कुछ दूर स्थित स्थान पर एक चट्टान के टूटने पर अवतरित कमल के फूल से हुआ। इनकी माता सेरू खेटानी और पिता सवाई भोज है। इनके पिता की मृत्यु इनके जन्म से पहले ही हो गई थी। इनके बचपन का नाम उदल या उदय सिंह था। इनका लालन पोषण देवास में हुआ, जहां इनका ननिहाल था। देवनारायण जी अपना पहला पर्चा अपने मामा को देवास जाते समय मार्ग में दिखाया था। इनकी पत्नी का नाम पीपलदे था। इनकी भक्ति में बगड़ावत गीत गाए जाते हैं। इनके मंदिर को देवरा कहते हैं, जहां इनकी कच्ची मिट्टी की मूर्ति की पूजा की जाती है, जिसे ईंट कहते हैं। इनके देवरे ने नीम की पत्तियों की पूजा की जाती है। इनके प्रमुख मंदिर देवगोटा धाम आसींद, देवमाली ब्यावर, देवधाम जोधपुरिया, देव डूंगरी चित्तौड़गढ़ में स्थित है। देवगोटा धाम में इनका भादो शुक्ल सप्तमी में मेला लगता है, जिसमें प्रसाद के रूप में राब या राबड़ी बांटी जाती है। कुत्ते के कांटे के इलाज हेतु ये प्रसिद्ध है। इन्हें वैज्ञानिक लोकदेवता कहते हैं।